हेलो एवरीवन, तो कैसे हैं आप लोग। तो जैसा कि हम फार्माकोकाइनेटिक्स के अंतर्गत पहले पढ़ चुके थे या देख चुके थे कि उसमें हम स्टडी करते हैं ए डी एम ई का, और जिसमें हम ए और डी को कंप्लीट कर चुके हैं, मीन्स एब्जॉर्प्शन और डिस्ट्रीब्यूशन को। तो अब हम देखेंगे Metabolism को। तो Metabolism को ही हम दूसरा नाम बोलते हैं बायो ट्रांसफॉर्मेशन। तो बायो ट्रांसफॉर्मेशन का मीन्स सिंपल मतलब ही हो जाएगा आपको कि बायोलॉजिकली किसी भी चीज़ को एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में ट्रांसफ़र करना। तो यहाँ पे हम देख लेते हैं कि जो हमारा ड्रग्स है वो लिपिड सोलूबल है, उसको हम ट्रांसफ़र करते हैं तो पोलर ड्रग्स बन जाता है जो कि वाटर सोलूबल होता है और एक किडनी के द्वारा फिर एलिमिनेट आउट हो जाता है हमारे बॉडी से। और इसका जो मेन साइट होता है हमारे बॉडी में, तो मेन साइट इसका होता है लीवर। इसके अलावा kidney, gut mucosa, lung and skin में भी इसका बायो ट्रांसफॉर्मेशन ड्रग्स का होता है। तो अब बात आती है कि जो बायो ट्रांसफॉर्मेशन हम कर रहे हैं वो आखिर क्यों करते हैं। तो इससे पहले हम एक टर्म लेते हैं एलिमिनेशन। जैसे जो भी ड्रग्स हम लेते हैं वो ज़िंदगी भर तो काम करती नहीं है। सबसे बड़ा चीज़ है कि जो भी हम ड्रग्स खाएँ लिए दवा, वो ज़िंदगी भर काम करती नहीं है, उसका एक्शन टर्मिनेट आउट हो जाता है, मीन्स उसका एक्शन रुक जाता है। तो इसी प्रोसेस को, मीन्स जो एक्शन रोकने का जो प्रोसेस होता है उसी को हम एलिमिनेशन बोलते हैं। Means termination of action of drugs is called elimination. और ये जो एक्शन रोकने की जो प्रक्रिया है, जो एलिमिनेशन है, ये हम कैसे कर सकते हैं? तो ये हम दो मेथड से कर सकते हैं, जिसमें एक है या तो उस ड्रग्स को तोड़ दें, तोड़ने के बाद क्या होगा कि वो ड्रग्स एक्टिव है तो इनएक्टिव हो जाएगा, और या फिर उस ड्रग्स को अपने बॉडी से रिमूव आउट कर दें, मीन्स बाहर कर दें, मीन्स एक्सक्रीट आउट कर दें। तो यहाँ पे हम ये बोल सकते हैं कि metabolism plus excretion is called elimination. तो जैसा कि हम पहले स्टडी किए थे फार्माकोकाइनेटिक्स में ए डी एम ई का, तो हम ए और डी को कंप्लीट कर चुके हैं और अब देखेंगे एम को, मीन्स Metabolism को, एक्सक्रीशन इसके बाद देखेंगे। और यही जो एक्शन रोकने की प्रक्रिया है इसको एलिमिनेशन बोलते हैं। और जो एक्शन ड्रग्स हमारा प्रोड्यूस करता है उसका हम स्टडी फार्माकोडायनेमिक्स में करते हैं। तो फार्माकोडायनेमिक्स हम जब देखेंगे तब इसके बारे में देखेंगे कि वो कैसे कैसे अपना एक्शन प्रोड्यूस करता है, उसके बारे में जानेंगे। तो अब आते हैं कि जो हमारा ड्रग्स है उसका Metabolism जब होता है तो क्या-क्या होता है उसके साथ, मीन्स क्या हम करते हैं। तो जैसे मान लिया जाए कि कोई ड्रग्स है वो एक्टिव फॉर्म में है, तो एक्टिव फॉर्म को हम इनएक्टिव फॉर्म में किए तो उसका Metabolism के थ्रू इनएक्टिव हो गया वो, जब मेटाबोलाइज हुआ वो ड्रग्स तो इनएक्टिव फॉर्म में आ गया, मीन्स उसका एक्शन रुक गया। लेकिन ये जो होता है ये सारे ड्रग्स के लिए अप्लीकेबल नहीं है, मीन्स हंड्रेड परसेंट बोल सकते हैं कि सत्य नहीं है। जैसे इसका एक्सेप्शन एक ले लेते हैं डाइजेपाम, जो कि हमारा ब्रेन को डिप्रेस करता है, मीन्स नींद की दवा है ये। तो ये जो होता है एक्टिव फॉर्म में ही होता है और एक्टिव फॉर्म में जब इसको हम लेते हैं तो ये हमारा ब्रेन को डिप्रेस करता है और इसका Metabolism होने के बाद जो कि ऑक्साजेपाम बनता है ये भी एक्टिव फॉर्म में है, ये भी ब्रेन को डिप्रेस करता है। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि जो हमारा ड्रग्स है वो मेटाबोलिज मेटाबोलाइज होने के बाद एक्टिव फॉर्म का एक्टिव फॉर्म में ही रहता है। और इसके बाद देखते हैं कि एक तीसरा कंडीशन भी आता है जो कि इनएक्टिव फॉर्म में हमारा ड्रग्स रहेगा और वो मेटाबोलाइज होने के बाद एक्टिव फॉर्म में आएगा। मीन्स जो इनएक्टिव फॉर्म में ड्रग्स होता है उसको हम प्रो ड्रग्स बोलते हैं। मीन्स ड्रग्स जो इनएक्टिव फॉर्म में हो, मीन्स वो अपना एक्शन प्रोड्यूस करने के लिए अभी रेडी नहीं हो, जब वो मेटाबोलाइज होगा तो अपना एक्शन प्रोड्यूस करेगा। जैसे इसमें हम एग्जांपल ले लेते हैं इनालेप्रिन, जो कि इनालेप्रिन में कन्वर्ट होता है जब मेटाबोलाइज होता है तो। इसके बाद हो जाता है एक और एग्जांपल लेते हैं लीवोडोपा, जो कि डोपामीन में कन्वर्ट होता है मेटाबोलाइज होने के बाद। जैसे कि इसका हम देख लेते हैं कि जो डोपामीन होता है वो कैसे काम करता है। तो ये जो डोपामीन है वो पार्किंसोनिज्म में काम करता है, मीन्स पार्किंसोनिज्म का ड्रग्स है। तो पार्किंसोनिज्म में होता क्या है कि एसिटाइल कोलिन का लेवल बढ़ जाता है और डोपामीन का लेवल हमारे ब्रेन में कम हो जाता है। तो इस डिजीज को ट्रीट करने के लिए हम या तो एसिटाइल कोलिन के लेवल को कम कर देंगे या फिर डोपामीन के लेवल को बढ़ा देंगे। तो इसमें क्या होता है कि जब हम डोपामीन देते हैं तो ये ब्लड ब्रेन बैरियर को क्रॉस नहीं करता है, जबकि जो पार्किंसोनिज्म का जो ट्रीटमेंट होता है वो मेनली डोपामीन से होता है। तब हम क्या करते हैं कि इनएक्टिव फॉर्म इस प्रो ड्रग्स के रूप में लीवोडोपा को देते हैं और वो ब्लड ब्रेन बैरियर को क्रॉस करके हमारे ब्रेन में जाता है और उसके बाद मेटाबोलाइज होकर डोपामीन में कन्वर्ट होता है और उसके बाद वो अपना एक्शन प्रोड्यूस करता है और पार्किंसोनिज्म को ट्रीट करता है। तो अब बात आ जाती है कि जो ये हमारा प्रो ड्रग्स है जो कि इनएक्टिव फॉर्म का ड्रग्स है, इसके एग्जाम्पल बहुत सारे होते हैं। तो कुछ कुछ ऐसा एग्जाम्पल है जिसको कि हम एक निमोनिक्स के थ्रू देख लेते हैं। तो उसका निमोनिक्स है all prefer doing MD in clinical subject. Means जितने भी लोग होते हैं एमबीबीएस के बाद या फिर एमबीबीएस के बाद एमडी करना चाहते हैं तो एमडी में उनको लोग क्लिनिकल सब्जेक्ट में ही ज़्यादातर कोशिश करते हैं कि मिले हमको, तो इसी के थ्रू इसका निमोनिक्स याद रखते हैं। तो इसमें क्या होता है कि ए फोर हो जाता है यहाँ पे ए सी ई इनहिबिटर, जिसका कि एक्सेप्शन होता है जिसमें कि प्रिल से जो भी ड्रग्स होते हैं शुरुआत, इसके बारे में जब हम आगे पढ़ेंगे तो पूरा इसका डिस्कस करेंगे कि क्या होता है ए सी ई इनहिबिटर। और इसमें एक्सेप्शन हो जाता है आपको कैप्टोप्रिल एंड लिजिनोप्रिल। तो इसको हम एक तरह से और याद कर सकते हैं कि जो ए सी ई इनहिबिटर में एक्टिव फॉर्म होते हैं वो कैप्टोप्रिल एंड लिजिनोप्रिल होते हैं, means A C L. P four होता है पी पी आई इनहिबिटर, जिसमें प्राजोल नाम से जो भी ड्रग्स होते हैं वो आते हैं पी पी आई इनहिबिटर में। डी फोर हो जाता है डिपिफ्रिन, एम फोर हो जाता है methyl dopa and minoxidil drill and D four levodopa. इनमें आई फोर हो जाता है इरिनोटेकैम जो कि एंटी कैंसर ड्रग्स है, और सी फोर हो जाता है क्लिडो clopidogrel and carbimazole and S four हो जाता है सल्फासलाजीन। तो इसके बाद आती है बात कि आखिर जो हमें Metabolism का प्रोसेस जो कर रहे हैं इसका मेन उद्देश्य क्या होता है, एम क्या होता है हमारे Metabolism का। तो क्या Metabolism का ये होता है कि हम किसी भी एक्टिव ड्रग्स को इनएक्टिव कर दें, ये होता है। अगर ऐसा होता है तो फिर इन इनएक्टिव ड्रग्स जो कि एक्टिव होते हैं या फिर जो एक्टिव होता है वो भी एक्टिव होता है, तो फिर ये हंड्रेड परसेंट सत्य नहीं। वैसे हमारा जो मेन एम है Metabolism का वो एक्टिव फॉर्म को इनएक्टिव फॉर्म में करने का नहीं है। इसका मेन एम हमारा है कि ड्रग्स को वाटर सोलूबल बनाना है, जिसके बाद वो हमारे बॉडी से उसका एक्शन टर्मिनेट हो और वो एलिमिनेट आउट हो जाए हमारे बॉडी से, ना कि उसका काम है इनएक्टिव फॉर्म को एक्टिव बनाना। तो अब देखते हैं कि जो हमारा बायो ट्रांसफॉर्मेशन रिएक्शन होता है, जिसको कि हम Metabolism बोलते हैं, वो कितने टाइप के होते हैं। तो जैसा कि हम पहले केमिस्ट्री में भी पढ़ चुके हैं कि जो Metabolism होते हैं वो दो टाइप के होते हैं, catabolic reaction and anabolic reaction. पर यहाँ हम इसको catabolic reaction and anabolic reaction नहीं बोलते हैं, हम यहाँ पे बोलते हैं phase one reaction and phase two reaction. और इसी फेज वन रिएक्शन को नॉन सिंथेटिक रिएक्शन भी बोलते हैं या फिर फंक्शनलाइजेशन रिएक्शन भी बोलते हैं। तो अब बात आती है कि जो फेज वन रिएक्शन है इसमें होता क्या है। तो जैसा कि हम जानते हैं कि कैटाबॉलिज्म में किसी भी चीज़ को तोड़ना होता है, तो यहाँ पे हम वही चीज़ करेंगे, सेम चीज़ यहाँ भी करेंगे। फिर इस फेज वन रिएक्शन में हम किसी भी चीज़ को तोड़ेंगे। तो तोड़ने का प्रोसेस आखिर क्या-क्या हो सकता है, कैसे कैसे हम उसको तोड़ सकते हैं। तो इसमें हम ऑक्सीडेशन के थ्रू तोड़ सकते हैं, रिडक्शन के थ्रू, हाइड्रोलाइसिस के थ्रू, साइक्लाइजेशन के थ्रू एंड डीएमिनेशन के थ्रू।
और इसके बाद देखते हैं कि फेज टू रिएक्शन, जिसको कि सिंथेटिक रिएक्शन भी बोलते हैं और मोस्ट कॉमनली इसको कंजुगेशन रिएक्शन भी बोलते हैं। मीन्स एनाबॉलिक रिएक्शन में हम किसी भी चीज़ को जोड़ते हैं, मीन्स अटैच करते हैं, तो अटैचमेंट को ही हम कंजुगेशन बोलते हैं। तो ये कंजुगेशन आखिर हम कैसे कैसे कर सकते हैं? तो ये कंजुगेशन में हम कर सकते हैं ग्लूकोरोनाइड कंजुगेशन कर सकते हैं जो कि मोस्ट कॉमन होता है। उसके बाद एसिटाइलेशन कर सकते हैं, मिथाइल कंजुगेशन कर सकते हैं, सल्फेट कंजुगेशन कर सकते हैं, ग्लूटाथियोन कंजुगेशन कर सकते हैं। और अब बात आती है कि जो ये फेज टू रिएक्शन और फेज वन रिएक्शन होता है तो इसका आखिर मेन पर्पस क्या है। तो फेज टू का मेन पर्पस होता है किसी भी ड्रग्स को वाटर सोलूबल बनाना। तो जैसे कि हम देख लेते हैं यहाँ पे कि ये कोई ड्रग्स हुआ और ये फेज टू रिएक्शन हुआ, तो इसमें आपको कोई कोई भी आ सकता है, जैसे ग्लूकोरोनाइड कंजुगेशन आ सकता है, एसिटाइलेशन आ सकता है, मिथाइलेशन आ सकता है, कुछ भी आ सकता है इसमें फेज टू में। और ये जो फेज टू रिएक्शन है वो इस ड्रग्स से जुड़ा, तो ये जुड़ने के बाद क्या होगा? जुड़ने के बाद ये ऐसा नहीं होगा कि यहाँ पे इस ड्रग्स को ये अगर एक्टिव फॉर्म में है तो इनएक्टिव कर देगा, या फिर इनएक्टिव फॉर्म में है तो इसको एक्टिव कर देगा, ऐसा नहीं होगा। फेज टू रिएक्शन का मेन पर्पस होता है जिस भी ड्रग से वो जुड़े उसको वाटर सोलूबल बनाना। तो वाटर सोलूबल बनाए गए फेज टू रिएक्शन। तो जैसे कि यहाँ पे हम देखते हैं कि तो आखिर फिर फेज वन रिएक्शन क्यों हुआ? तो फेज वन रिएक्शन का काम होता है, जैसे कि हम इसको एक एग्जांपल से समझ लेते हैं कि जैसे आपको किसी भी दीवार में एसी फिट करना है तो उस दीवार को आपको तोड़ना पड़ेगा। तोड़ने के बाद उस में एसी अटैच करेंगे, या वो आपको स्प्लिट एसी हो या विंडो एसी हो, जो भी हो उसको अटैच करेंगे। तो अटैच करने में जैसे मान लेते हैं कि ये पेपर है हमारा और इस पेपर पे किसी भी चीज़ को अटैच करना है, तो अटैच करने के लिए इस पे हमको ग्लू देना पड़ेगा और यही जो ग्लू होता है फेज वन रिएक्शन करता है। मीन्स ये जो ग्लू होगा यहाँ पे हमारा फंक्शनल ग्रुप होगा, फंक्शनल ग्रुप होगा। तो फेज वन का काम होता है functional group, means functional group को उस ड्रग्स में एक्सपोज करना ताकि जो फेज टू का रिएक्शन है वो स्टिक आउट हो सके, मीन्स जुड़ सके। तो यही होता है हमारा फेज वन और फेज टू रिएक्शन। तो इसके बाद देखते हैं कि जो हमारा ये Metabolism का प्रोसेस हुआ, मीन्स बायो ट्रांसफॉर्मेशन का जो प्रोसेस हुआ, इसको आखिर करता कौन है। तो जो भी हमारा बायो ट्रांसफॉर्मेशन का प्रोसेस होता है वो एंजाइम के थ्रू ही होगा। तो जो भी ड्रग्स मेटाबोलाइजिंग एंजाइम है उसके बारे में देखते हैं। तो एंजाइम आखिर हम पहले देख लेते हैं, तो जान लेते हैं कि किसको बोलते हैं। तो एंजाइम एक प्रोटीन होता है जो कि रेट ऑफ रिएक्शन को अल्टर करता है।
तो अब देखते हैं कि जो हमारा मेटाबोलाइजिंग एंजाइम है, ड्रग्स को जो दवाई को मेटाबोलाइज करता है, उसका जो एंजाइम है वो आखिर कितने टाइप के होते हैं। तो यहाँ पे हम दो टाइप के मेटाबोलाइजिंग एंजाइम पढ़ते हैं, एक माइक्रोसोमल एंजाइम और दूसरा नॉन माइक्रोसोमल एंजाइम। तो अब देखते हैं कि जो माइक्रोसोमल एंजाइम होता है वो क्या होता है और नॉन माइक्रोसोमल एंजाइम क्या होता है। तो जैसे मान लेते हैं कि ये हमारा सेल हो गया, इसमें न्यूक्लियस हो गया, उसके बाद ये हो गया आपको माइटोकॉन्ड्रिया हो गया, उसके बाद लाइसोसोम हो गया, ये हो गया आपको स्मूथ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम और ये साइटोप्लाज्म हो गया। तो जो भी एंजाइम स्मूथ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में या उस पर प्रेजेंट होते हैं उसको हम माइक्रोसोमल एंजाइम बोलते हैं। मीन्स स्मूथ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम को ही हम माइक्रोसोम भी बोलते हैं। और जो एंजाइम न्यूक्लियस में, लाइसोसोम में, माइटोकॉन्ड्रिया में, साइटोप्लाज्म में प्रेजेंट होंगे उसको हम नॉन माइक्रोसोमल एंजाइम बोलेंगे। तो अब बात आती है कि आखिर ये जो एंजाइम हुए माइक्रोसोमल एंजाइम और नॉन माइक्रोसोमल एंजाइम, इसमें आखिर मेन डिफरेंस क्या है, क्यों इसको ऐसा बोलते हैं, क्यों नहीं इसको माइटोकॉन्ड्रियल एंजाइम बोल रहे हैं यहाँ पे ले रहे हैं हम, या फिर लाइसोसोमल एंजाइम या न्यूक्लियस एंजाइम, आखिर क्यों नहीं ऐसा ले रहे हैं। तो जो माइक्रोसोमल एंजाइम हमारा होता है उसका जो मेन कैरेक्टरिस्टिक फीचर होता है कि ये जो है आपको इंड्यूस और इनहिबिट दोनों होते हैं, मतलब एक और के कहने पे चलते हैं, ना कि अपने हिसाब से। और ये जो माइक्रोजोम नॉन माइक्रोसोमल एंजाइम होता है वो इंड्यूसेबल नहीं होता है। और यही जो होता है आपको नॉन माइक्रोसोमल एंजाइम वो जेनेटिक पॉलीमॉर्फिज्म शो करता है जो कि सिमिलर होता है माइक्रोसोमल एंजाइम के थ्रू। तो अब बात आती है कि आखिर जो माइक्रोसोमल एंजाइम है जो कि इंड्यूस और इनहिबिट दोनों होते हैं तो आखिर क्या करते हैं। तो ये होता है कि एक किसी भी ड्रग्स पे जहाँ पे जैसा ज़रूरत होता है वैसा कार्य करते हैं। और ये जो नॉन माइक्रोसोमल एंजाइम होता है ये केवल एक ही टाइप के कार्य करते हैं। तो इसके बाद हम देखते हैं कि जो हमारा एंजाइम इंड्यूसर हुआ वो एंजाइम इंड्यूसर आखिर कौन-कौन से होते हैं। तो मतलब इसको हम देख लेते हैं एक निमोनिक से। तो इंड्यूसर में आप इतना ध्यान रखें कि इंड्यूसर का मतलब क्या होता है, बढ़ाने वाला, और इनहिबिटर का मतलब होता है घटाने वाला। तो यहाँ पे हमारा जो भी होगा एंजाइम इंड्यूसर उसका हम निमोनिक्स देखते हैं G P R S cell phone. Means जब से हमारे सेल फोन में जी पी आर एस आया तब से हमारा खर्चा या जो भी बोले वो बढ़ा, ना कि घटा। तो इसमें हम जी फोर देख लेते हैं ग्रिसियोफुल्विन, पी फोर हो जाता है फिनेटोइन, आर फोर हो जाता है रिफैम्पिसिन, एस फोर हो जाता है स्मोकिंग, सी फोर हो जाता है कार्बामाजेपिन, पी फोर हो जाता है फोन मीन्स फेनोबार्बिटोन। और अब हम देखते हैं एंजाइम इनहिबिटर का, जो कि घटाते हैं। मीन्स जब इसका किसी भी ड्रग्स का या दवा का जो भी एक्शन जब बढ़ेगा तो इसको लेने के बाद उसका एक्शन को ये कम करेंगे और जो इंड्यूसर होगा उसके एक्शन को बढ़ाएंगे, मीन्स जल्दी से उस एक्शन को पहुंचाएंगे, उस एक्शन तक, उस दवा को जो हाँ जो एक्शन जल्दी जो देना था उसको वो जल्दी देंगे और ये उसको कम करेंगे। तो इसमें हम देखते हैं कि जो इसका निमोनिक्स हम लिए हैं vitamin K can't cause enzyme inhibition, means जो विटामिन के होता है वो हमारा एंजाइम इनहिबिशन नहीं करता है। तो आप ऐसा यहाँ पे ना सोच ले कि जो विटामिन के है उसको हम एंजाइम इनहिबिशन में विटामिन के लेंगे, ये बस एक निमोनिक्स है। तो भी फोर हो जाता है वालप्रोएट, के फोर हो जाता है कीटोकोनाजोल, सी फोर हो जाता है सिमेटिडीन और सी काउज फोर हो जाता है सिप्रोफ्लॉक्सासिन, ई फोर हो जाता है एरिथ्रोमाइसिन एंड I four हो जाता है आइसोनियाजिड। तो यहाँ पे हम एक देख लेते हैं कि एक क्वेश्चन ले लेते हैं कि जो क्या रीजन है कि जो हमारा ड्रग्स का जो दवा का जो रिस्पॉन्स होता है वो डिफरेंट डिफरेंट इंडिविजुअल में डिफरेंट डिफरेंट टाइप के होते हैं। तो इसका जवाब हम ये दे सकते हैं कि मतलब जो भी ड्रग्स मेटाबोलाइजिंग एंजाइम हमारा होता है, जो कि microsomal enzyme non microsomal enzyme होता है, वो हर एक इंडिविजुअल में जेनेटिकली कंट्रोल होता है। मीन्स ये उस इंडिविजुअल के जेनेटिक्स पे डिपेंड करता है। इसके अलावे वहाँ के इन्वायरमेंट और उस इंडिविजुअल के डाइट चार्ट पे भी डिपेंड करता है। इसीलिए ड्रग्स का जो दवा का जो रिस्पॉन्स होता है, इस किसी भी इंडिविजुअल में वो दवा जल्दी से एक्शन अपना प्रोड्यूस करता है। मीन्स किसी को भी अगर किसी भी टाइप का जो बीमारी हुआ है तो कोई दवा जल्दी ठीक करता है और कोई टाइम लेता है। तो इसका मेन कारण यही होता है कि उसमें उस इंडिविजुअल में जो ड्रग्स मेटाबोलाइजिंग एंजाइम है वो कैसे एक्शन काम एक्शन प्रोड्यूस कर रहा है अपना, और उस इंडिविजुअल का क्या डाइट चार्ट है और वहाँ का जिस इन्वायरमेंट में वो इंडिविजुअल रह रहा है उसका इन्वायरमेंट फैक्टर क्या है। तो इस चीज़ पे डिपेंड करता है, जिसके वजह से जो हमारा ड्रग्स होता है उसका एक्शन अलग-अलग होता है। तो इसी में हम अब एक और देखते हैं सी वाई पी, जो कि एक स्पेशल टाइप का एंजाइम है। तो सी वाई पी का मतलब क्या होता है? तो इसका मतलब होता है साइटोक्रोम पी फोर फिफ्टी। तो साइटोक्रोम पी फोर फिफ्टी जो क्या होता है कि ये भी एक माइक्रोजोमल एंजाइम है, जैसे कि पहले हम देख चुके हैं कि माइक्रोजोमल और नॉन माइक्रोजोमल एंजाइम होते हैं, तो ये भी एक माइक्रोजोमल एंजाइम है। तो माइक्रोजोमल एंजाइम जो ये है तो आखिर इसका काम क्या होता है? तो माइक्रोजोमल एंजाइम में क्या होता है कि फेज वन रिएक्शन और फेज टू रिएक्शन दोनों को कर सकते हैं, लेकिन मोस्टली जो होता है phase one reaction cytochrome P four fifty के द्वारा किया जाता है और जो फेज टू का रिएक्शन है उसमें माइक्रोजोमल एंजाइम में केवल ग्लूकोरोनाइड कंजुगेशन जो होता है वो माइक्रोजोमल एंजाइम के द्वारा होता है, और बाकी का जैसे मिथाइलेशन हो गया, एसिटाइलेशन हो गया, सल्फोनेट कंजुगेशन हो गया, ये सब नहीं होते हैं, केवल और केवल ग्लूकोरोनाइड कंजुगेशन होते हैं। तो अब बात आती है कि जो माइक्रोजोमल एंजाइम है वो होता है कितने टाइप के, तो ऐसे होते हैं बहुत टाइप के, लेकिन इसी में होता है कि जो मेन इंपॉर्टेंट है वो है साइटोक्रोम पी फोर फिफ्टी और ग्लूकोरोनाइड ट्रांसफरेज, जो कि ग्लूकोनाइड कंजुगेशन करता है। तो अब इसको हम देखने के देखते हैं कि जो साइटोक्रोम है ये मेटाबॉलिज्म में ही केवल हेल्प नहीं करता है, इसका कुछ और भी फिजियोलॉजिकल फंक्शन होता है। जैसे कि जो हमारा साइटोक्रोम फोर फिफ्टी जो है वो उसका फिजियोलॉजिकल फंक्शन होता है बाइल एसिड को बनाना और स्टेरॉइड फॉर्मेशन में भी ये हेल्प करता है। तो अब आगे बढ़ने से पहले हम इसका नोमेनक्लेचर देख लेते हैं कि जो cytochrome four P four fifty है उसका नोमेनक्लेचर क्या होता है। तो इसको हम लिखते हैं साइटोक्रोम पी फोर फिफ्टी को लिखते हैं सी वाई पी, उसके बाद एक नंबर आता है जैसे कि हम यहाँ पे थ्री लिखे हुए हैं, वो फैमिली को डिनोट करता है, और उसके बाद एक लेटर आता है जहाँ जो कि हम यहाँ पे ए लिखे हुए हैं वो सब फैमिली को डिनोट करता है, और उसके बाद पुनः एक नंबर आता है जो कि डिनोट करता है आइसोफॉर्म को, और जो पॉइंट के बाद पुनः एक नंबर आया है वो डिनोट करता है इंडिविजुअल जीन को। जबकि हम पढ़ते हैं तो मेनली ये भी इसमें यहाँ तक ही हम देखते हैं कि जो इसका आइसोफॉर्म है वो क्या है, ये इस इतना यहाँ तक ही हम पढ़ते हैं, इंडिविजुअल जीन के बारे में मोस्टली हम नहीं देखते हैं। तो अब बात आती है कि जो cytochrome P four four fifty है वो उसमें बहुत सारे एंजाइम आते हैं, तो कुछ जो मेन मेन एंजाइम हमारा है उसके बारे में हम देखते हैं। तो इसमें है cytochrome three A four, cytochrome two D six, cytochrome two C one nine, cytochrome C, ये सब इसमें आते हैं मोस्टली। तो अब हम देखते हैं कि जो cytochrome P four fifty three A four जो होता है वो मोस्टली बहुत सारे ड्रग्स को मेटाबोलाइज करता है, मीन्स थर्टी फोर्टी परसेंट Metabolism में हेल्प करता है। और इसके बाद जो मोस्ट कॉमन होता है मेटाबोलाइजिंग में हेल्प करने वाला वो साइटोक्रोम टू डी सिक्स होता है। तो यही जो होता है कि ये दोनों ड्रग्स, ये जो दोनों एंजाइम जो हैं इसमें फार्माकोजेनेटिक्स वेरिएशन होता है, मीन्स जिस भी इंडिविजुअल में जितना ज़्यादा ये एंजाइम पाए जाएंगे उसका मेटाबोलाइजिंग प्रॉपर्टी ड्रग्स का उतना ही ज़्यादा होगा। तो अब हम देखते हैं कि जो साइटोक्रोम थ्री ए फोर है वो किस किस ड्रग्स को मेटाबोलाइज करता है। तो ये जो है बहुत सारे ड्रग्स को मेटाबोलाइज करता है, approx three thirty forty percent drugs को करता है, जिसमें कुछ कॉमन है उसको हम यहाँ पे लेते हैं एक निमोनिक्स के थ्रू। तो इसका निमोनिक्स है सी टी स्कैन। तो सी टी स्कैन में क्या है कि यहाँ जो सी डिनोट करता है वो cyclosporine and calcium channel blocker को डिनोट करता है। टी जो है वो टैक्रोलिम्स को डिनोट करता है जो कि एक इम्यूनोसप्रेसेंट ड्रग्स है, और कैप साइक्लोस्पोरिन भी इम्यूनोसप्रेसेंट ड्रग्स है। और एस जो है वो डिनोट करता है स्टैटिन को। और यहाँ पे जो सी से हम एक निमोनिक्स और बनाए हैं वो है कैट ड्रग्स। तो एक कैट ड्रग्स क्या है पहले इसको देख लेते हैं। तो कैट ड्रग्स में सी जो डिनोट करता है वो है सीसाप्राइड, ए जो डिनोट करता है वो है स्टेमाइजोल, टी जो डिनोट करता है वो है टर्फेनाडीन। तो ये जो है हमारे ये जो सारे ड्रग्स जो कैट ड्रग्स हैं वो हमारे मार्केट से अप्रॉक्स फिफ्टीन टू ट्वेंटी ईयर पहले ही मार्केट से इरेडिकेट आउट कर दिए गए हैं। तो आखिर ये क्यों मार्केट से हटाए गए हैं? तो ये मार्केट से इसलिए हटाए गए हैं कि जो हमारा ईसीजी में क्यूटी जो ग्राफ आता है उसको ये बढ़ा देते हैं, जिसके कारण एक एरिथमिया होता एरिथमिया होता है, और एरिथमिया होने के कारण एक जिसको कि हम टार्सेट्स डी पॉइंटिस बोलते हैं। तो इसी के लिए इसको एक जो एरिथमिया काउज करता था जिसके वजह से इसको मार्केट से इरेडिकेट आउट कर दिया गया। तो हम इसको इस तरह से भी याद रखते हैं कि जो हमारा कैट है वो क्यूट है, ठीक। उसके बाद अब आते हैं ए पे। तो ए से हो जाता है एमियाडेरॉन एंड एन से हो जाता है नेवेट्स ड्रग्स, जो कि प्रोटीएज इनहिबिटर होते हैं और सारे के सारे C Y P three A four से ही मेटाबोलाइज होते हैं। उसके बाद हम देखते हैं कि cytochrome two D six, cytochrome two D six जो कि मैक्सिमम वेरिएशन शो करते हैं, इस इसमें जो वेरिएशन होता है वो सबसे ज़्यादा होता है, और साइटोक्रोम थ्री ए फोर जो है उसमें वेरिएशन जो होता है वो कम होता है। मतलब कहने का यह हुआ कि साइटोक्रोम थ्री ए फोर जो है वो मोस्ट ऑफ द इंडिविजुअल में बराबर मिलते हैं, मीन्स जो जितना होता है उतना सेम ही मिलते हैं, और इसका जो टू डी सिक्स का जो है वो इसका वेरिएशन बहुत ज़्यादा मिलता है, जिसके कारण तो इसका हम निमोनिक्स देखते हैं कि ये आखिर किस किस ड्रग्स को मेटाबोलाइज करते हैं। तो इसमें होता है कि जो टू है वो टू जो है सेकेंड लेटर ऑफ अल्फ़ाबेट को डिनोट करता है बी को, तो बी से हो गया हमारा बीटा ब्लॉकर, मीन्स जितने भी बीटा ब्लॉकर होंगे वो सारे के सारे साइटोक्रोम टू डी सिक्स से मेटाबोलाइज होंगे। और डी फोर होता है डिप्रेशन, जो कि एंटी डिप्रेशन ड्रग्स जितने भी होंगे वो साइटोक्रोम टू डी सिक्स से मेटाबोलाइज होंगे, जिसमें कि T C A, S S R I आएंगे। और यहाँ सिक्स लेते हैं तो इसको एक तरह से और बोल सकते हैं कि सिक्स का मतलब सिक्स, तो इसका सिक्स का जिक्र हमारे मन में आते ही हमारा हार्ट रेट बढ़ जाता है। तो बढ़ने से क्या होता है कि एंटी एरिथमिक जो कि एरिथमिया का होता है, तो जितने भी एंटी एरिथमिक ड्रग्स होंगे वो सारे के सारे टू डी सिक्स से मेटाबोलाइज होंगे। लेकिन इसका एक एक्सेप्शन है एमियाडेरॉन, जो कि साइटोक्रोम थ्री ए फोर से मेटाबोलाइज होते हैं। और इसके बाद देखते हैं साइटोक्रोम टू सी नाइनटीन को। तो यहाँ सी और वन को हम सी एल के रूप में भी देख सकते हैं, जिसका कि जिससे कि ड्रग्स हो जाएगा आपको क्लोपिडोग्रिल। तो क्लोपिडोग्रिल को ये मेटाबोलाइज करने के बाद जब एक्टिव फॉर्म में आएगा तो वहाँ पे एंजाइम आपका आएंगे C Y P two C nineteen. और यही जो C Y P two C nineteen होता है वो प्रोटॉन पंप इनहिबिटर को भी मेटाबोलाइज करता है। तो ये क्या होता है यहाँ पे कि जब C Y P two C nineteen जो है इसको प्रोटॉन पंप इनहिबिटर को भी मेटाबोलाइज करता है और क्लोपिडोग्रिल को भी। तो जब दोनों ड्रग्स एक साथ लेते हैं तो ऐसा भी हो सकता है कि ये जो C Y P two C nineteen है वो प्रोटॉन पंप इनहिबिटर को मेटाबोलाइज कर दे और क्लोपिडोग्रिल को मेटाबोलाइज ना करे, तो फिर तो ये ड्रग्स इनएक्टिव फॉर्म में ही रह जाएगा और इसको लेने से हमको कोई फ़ायदा नहीं होगा। और इसका जो यूज होता है वो मेनली मायोकार्डियल इन्फार्क्शन में होता है, उसके साथ और भी ड्रग्स दिए जाते हैं, जैसे हमारे जो फिजिशियन होते हैं वो देते हैं स्टैटिन, बीटा ब्लॉकर वगैरह देते हैं। और वहाँ पे वो फिर ये भी सोचते हैं कि स्टैटिन, बीटा ब्लॉकर, क्लोपिडोग्रिल में बहुत सारे दवा जब चल रहा है तो उस पेशेंट को एसिडिटी का प्रॉब्लम हो सकता है। तो एसिडिटी को एसिडिटी का प्रॉब्लम होता है तो उसको ओवरकम करने के लिए प्रोटॉन पंप इनहिबिटर देते हैं, जिसमें कि ओमेप्राजोल टाइप के ड्रग्स दिया जाता है। तो ये क्या होता है कि ओमेप्राजोल जो होता है C Y P two C nineteen से ही मेटाबोलाइज होता है, तो क्लोपिडोग्रिल जो होगा वो हमारा इनएक्टिव फॉर्म में ही रह जाएगा और वो अपना एक्शन प्रोड्यूस नहीं करेगा, तो ये बेकार हो जाएगा। तो जब भी हम मतलब कि ये मेटाबोलाइज होता है इसलिए क्योंकि ये कॉम्पिटिटिव इनहिबिशन का काम करता है उसके साथ, तो इसीलिए जब भी हम क्लोपिडोग्रिल को यूज करते हैं तो प्रोटॉन पंप इनहिबिटर वो प्रोटॉन पंप इनहिबिटर को देते हैं जो इसके साथ सेफेस्ट हो। जैसे इसमें जो सेफेस्ट प्रोटॉन पंप इनहिबिटर आता है क्लोपिडोग्रिल के साथ, जो कि C P Y two C nineteen से मेटाबोलाइज नहीं होते हैं, इसके साथ कॉम्पिटिटिव इनहिबिशन नहीं करते हैं, वो होते हैं आपको पेंटोप्राजोल, रेबेप्राजोल। तो इस टाइप के ड्रग्स इसके साथ दिया जाता है। तो इस तरह से हम एक पॉइंट और बोल सकते हैं कि जो क्लोपिडोग्रिल होता है वो प्रोटॉन पंप इनहिबिटर के साथ नहीं दिया जाता है, और अगर दिया गया तो फिर सेफेस्ट प्रोटॉन पंप इनहिबिटर वो में पेंटोप्राजोल और रेम रेबिप्राजोल को देंगे। तो इस तरह से हमारा यहाँ पे Metabolism का चैप्टर आज कंप्लीट होता है। तो नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे एक्सक्रीशन के बारे में।
Please like and subscribe my channel. Thanks for watching.